Hello everyone, तो गाइस स्वागत है आपका The kalindis kitchen में। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही यम्मी सा क्रिस्पी सा मसाला डोसा की रेसिपी। अक्सर जब हम रेस्टोरेंट में खाने जाते हैं डोसा तो हमें वो बहुत अच्छा लगता है ना, कितना क्रिस्पी रहता है। और बहुत बार हम ये सोचते हैं कि ऐसा क्रिस्पीनेस हमारे घर में क्यों नहीं आता है, मतलब जब घर में डोसा बनता है तो वो इतना क्रिस्पी क्यों नहीं होता है। बिल्कुल होगा, बस उसमें थोड़े से ट्रिक्स की ज़रूरत होती है और बनाने का तरीका होना चाहिए, तब आपका डोसा भी बिल्कुल वैसे ही मार्केट की तरह क्रिस्पी बनके तैयार हो जाएगा। और आप यकीन नहीं करोगे या फिर आप खुद बोलोगे कि हाँ यार ये तो मतलब मार्केट में जो मिलता है ना उससे भी ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुआ है। और ये मैं सच कह रही हूँ, जब मैं इसे खा रही थी ना तो मुझे, मैंने भी यही कहा कि यार मार्केट और इसमें तो कोई फ़र्क ही नहीं है। तो मैं जल्दी से आपको इसे बताना शुरू करती हूँ। तो यहाँ मैंने ले लिया है एक बाउल। बाउल में ये मैंने मोटा वाला चावल लिया है। आ, ये डोसा और इडली के इडली चावल नाम से भी मशहूर है। तो आप किसी भी किराने के दुकान पे जाओगे ना तो आपको ये चावल बहुत इजीली मिल जाएगा। और यहाँ ये चावल ना यहाँ मैं दो कप ले रही हूँ, तो इस आप अपने हिसाब से अंदाज से ले लीजिएगा। मैं आपको अंदाज़ बताती हूँ कि चावल के साथ उड़द कितना लगता है। तो दो कप चावल यहाँ लेने के बाद मैं इसे अच्छे से साफ़ कर लूँगी ताकि चावल का जो गंदगी है वो निकल जाए। तो चावल को आप जब भिगोते हो ना उसी समय आप साफ़ कर लेना। जैसा कि मैंने इडली का रेसिपी जो मैंने बताई थी उसमें भी मैंने आपको बताया था कि चावल को आप पहले ही साफ़ कर लीजिएगा। तो चावल तो हो गई, चावल को मैंने साफ़ कर लिया है और इसे अब मैं इस पानी को फेंक कर इसमें मैं फ्रेश पानी डाल दूँगी वापस। तो इसी तरह से मैंने इसे दो तीन बार धोया है। आप भी चावल को जब भी यूज करें तो उसे दो तीन पानी वॉश करके ही धोएं। चावल के बाद दो कप चावल के बाद यहाँ जाएगा एक कप से आधा इंच कम उड़द का दाल। और इसकी एक सीक्रेट रेसिपी है डोसा की, वो भी मैं आपको बता दूंगी कि किससे इसमें क्रिस्पीनेस आती है। तो इसे आप इसमें डाल दीजिए बाउल में एक कप से थोड़ा कम उड़द दाल और पन-, दस पंद्रह मेथी के दाने। यहाँ मैं आपको बता दूं कि मेथी के दाने ना साउथ इंडियन फूड में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, मतलब काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है उससे। तो उड़द दाल को अगर आप अभी नहीं भी वॉश करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसे बाद में वॉश कर लीजिएगा, क्योंकि चावल तो है नहीं जो बाद में वॉश करते समय टूटेंगे। तो आप इसे बाद में वॉश कर लीजिएगा जब उड़द दाल फूल जाए। तो इन्हें फूलने के लिए रख दीजिए सात से आठ घंटे।
सात आठ घंटे बाद आप देखोगे ना तो चावल कुछ इस तरह से फूल के तैयार हो चुका होगा। तो इसका पानी हमें निकाल लेना है, क्योंकि अब इसे हमें पीसना है ना। और ये मैंने उड़द को भी अच्छे से वॉश कर लिया है और इसका भी मैं पानी निकाल लूँगी। तो यहाँ मैंने ले लिया है एक मिक्सी का जार और मिक्सी के जार में सबसे पहले आपको उड़द को पीसना है या चावल जो भी आप पीसें अलग-अलग पीसें। तो मैं तो सबसे पहले उड़द को पीस रही हूँ, तो जितना मुझे मेरे मिक्सी के जार में जितना उड़द आ जाएगा पहले मैं उतना डालकर उसमें एक चौथाई कप पानी भी ऐड करूँगी, क्योंकि डोसा का बैटर आपको पता है कि थोड़ा इडली के बैटर से पतला होता है। तो यहाँ मैंने पहले सारा उड़द को अच्छे से पीस लिया है। कितना मखमली सा क्रीमी सा इसका टेक्सचर आ गया। जितना महीन आप पीसोगे ना उतना सुंदर डोसा बनके तैयार हो जाता है या फिर इडली भी। तो ये उड़द मैंने पीस लिया है। अब आती है चावल की बारी। तो चावल पीसते समय भी आपको ये ध्यान रखना होगा कि चावल डालने के बाद आप इसमें एक चौथाई कप पानी ज़रूर ऐड करिएगा और थोड़ा सा पका हुआ चावल भी डालिएगा। इससे क्या होगा ना, जो बैटर है उसमें फर्मेंटेशन बहुत जल्दी आ जाएगा और डोसा क्रिस्पी भी बनके तैयार होगा। तो यहाँ मैंने चावल को पीस लिया है और ये इसका आप टेक्सचर देखो ऐसा है। अगर आपको मतलब जैसे हमें बैटर तो मैंने थोड़ा गाढ़ा ही पीसा है, क्योंकि यही तो फ़ायदा है घर में डोसा बनाने का कि आप एक बैटर से ना इडली भी बना सकते हो और डोसा भी। अगर बैटर गाढ़ा रहा तो हम उसमें से थोड़ा इडली भी बना सकते हैं और जब डोसा बनाना हो तो उसमें पानी मिलाकर हम उसे डोसा भी बना सकते हैं। तो कितना पानी मिलाना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो एक छोटा चम्मच नमक डालने के बाद चावल और उड़द को उसे अच्छे से फेंटना है। जितना अच्छे से आप फेंटेंगे उतना जल्दी उतने अच्छे से इसमें फर्मेंटेशन आएगी और ये बिल्कुल बनके तैयार हो जाएगा। तो इसे फर्मेंटेशन होने में ना मुश्किल से पाँच घंटे लगते हैं। पाँच घंटे बाद ना ये पूरा अच्छा से तैयार हो चुका होता है। तो मैंने इसे अच्छे से एक ही डायरेक्शन में हाथ घुमा घुमा कर मैंने इसे मिक्स कर लिया है। और मिक्स करने के बाद आप इसे ढक कर एक प्लेट से रख दीजिए पाँच से छः घंटे के बाद। अगर उससे थोड़ा और लेट के आप बनाते हो ना तो आप फ्रिज में रख दीजिएगा पाँच घंटे बाद। तो ये सुबह हो गई है और ये हो चुका है बिल्कुल तैयार। और मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कैसा बना है। तो इसमें आप देख रहे हो पूरे अच्छे से इसमें खमीर आ चुकी है। और मैं आपको ना इसका ऊपर का परत थोड़ा सा हटा कर दिखाती हूँ।
इतनी सुंदर इसमें जाली बन के तैयार हो गई है। तो आप ये देख रहे होगे, ये देखो कितना सुंदर इसमें मतलब खमीर उठ गई है और इससे इतनी हल्की इडली बन के तैयार होगी या डोसा जो भी आप चाहोगे ना परफेक्ट बन के तैयार हो जाएगी। तो यहाँ हम ना मैंने एक कढ़ाई ले लिया है डोसा का मसाला बनाने के लिए, क्योंकि हम masala dosa बना रहे हैं तो masala dosa में ना आलू का मसाला, आलू की जो मसाला होता है ना वो आलू से बनता है। तो यहाँ मैंने सरसों तेल का यूज़ किया है। डेढ़ टेबल स्पून सरसों तेल में मैंने अपने हिसाब से जितना मुझे मिर्च खाना है उतना मैंने मिर्च डाल लिया है। छोटा चम्मच राई का और छोटा चम्मच जीरा डाल लिया है। एक मीडियम साइज़ का प्याज को चॉप कर लिया था, बहुत बारीक नहीं चॉप किया था, थोड़ा रफली चॉप किया था। तो जब प्याज ना ब्राउन हो जाए बिल्कुल इस तरह का, तो उस पर आप, उसमें आप डालिए कढ़ी पत्ता। कढ़ी पत्ता अगर हम पहले डालते हैं ना तो क्या होता है, तेल में वो भुन जाता है, फिर कड़ा कड़ा सा हो जाता है। अगर हमें कढ़ी पत्ता मतलब ऐसा चाहिए जो जले नहीं है ना, तो आप प्याज डालने के बाद ही कढ़ी पत्ता डालिए। इससे क्या होगा, प्याज के मॉइस्चर से ना कढ़ी पत्ता जलेगा नहीं। तो कढ़ी पत्ता डालने के बाद आप यहाँ पर डालिए थोड़े से मूंगफली के दाने और इस स्टेज पे आप थोड़ा काजू भी ऐड कर सकते हैं, थोड़ा किशमिश भी ऐड कर सकते हैं, जो मन करे वो ड्राई फ्रूट्स आप डाल सकते हैं। और यहाँ मैंने एक चौथाई कप फ्रोज़न मटर भी यूज किया है। मटर आप आपके पास अगर है तो आप यूज कर सकते हैं, नहीं है तो आप इस इस स्टेप को स्किप कर दीजिएगा। तो मटर को मुझे ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो फ्रोज़न था। और मटर डालने के बाद मैंने इसमें डाल लिया एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच कच्चा जीरा पाउडर। मसालों को थोड़ा आपको भूनना होगा, आंच को लो रखिएगा नहीं तो मसाले जल जाएंगे। ज़्यादा नहीं, दो मिनट भूनना होता है। और ये मैंने बॉईल करके पांच आलू को बॉईल कर लिया था, बॉईल कर कर मैश कर लिया है। और अब इसमें हम वो आलू डाल देंगे। और आलू डालने के बाद आप इसमें थोड़ा नमक भी ऐड कर लीजिएगा, क्योंकि हमने नमक अभी इसमें डाला नहीं है ना। तो मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच नमक का ले लिया है और आप भी अपने अंदाज से नमक ऐड कर लीजिएगा। नमक डालने के बाद आप मिक्सचर को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा ताकि मसाला, नमक सब एक साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देख रहे हैं ना कितना अच्छा से मैंने ये डोसा का मसाला बनाकर तैयार कर लिया है। और ये जो बैटर है ये काफ़ी गाढ़ा है, आपको दिख रहा है। इससे इतने गाढ़े बैटर से डोसा नहीं बनाते हैं। तो मैंने यहाँ एक कप बैटर लिया है गाढ़ा वाला, और एक कप गाढ़े बैटर में मैंने एक चौथाई कप पानी मिलाया है। तो आप ध्यान रखिए कि अगर बैटर गाढ़ा हो तो एक कप बैटर में एक चौथाई कप आप पानी मिला दोगे तो डोसा का बैटर वो तैयार हो जाएगा। तो आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिख रही होगी फ्लोइंग वाली, मतलब बहुत ज़्यादा फ्लोइंग नहीं, इस तरह की है।
इसी से मैं डोसा बनाकर आपको दिखाती हूँ कैसे बनेगा। तो यहाँ मैंने ले लिया है एक तवा। मेरा तवा नॉन स्टिक नहीं है, आ, ये मार्बल का है और इस पे मैं डोसा बनाती हूँ और ये बिना तेल का मैं आपको बना के दिखाऊंगी। इस पे डोसा इतना परफेक्ट बनता है ना कि मैं क्या बताऊँ। तो मैंने यहाँ ना थोड़े से नमक में एक टेबल स्पून पानी मिला लिया और उसको मैं तवे पे छिड़क रही हूँ ताकि इससे तवा ना थोड़ा ठंडा हो जाए। और उसके बाद एक कपड़े की मदद से आप उसको वाइप कर लीजिए। बहुत गर्म तवे पे बैटर नहीं डालना होता है। तवा ऑन करिए, थोड़ा पानी छिड़किए और बैटर डालना स्टार्ट कर लीजिए। ऐसे आप एक जगह बैटर डालिए और उसको धीरे धीरे कलछी की मदद से गोल करते हुए आप फैलाते जाइए। इवनली फैल जाएगा और डोसा हमेशा मीडियम टू हाई फ्लेम पे बनता है। तो अब मैं इसके ऊपर, मैंने तवा पे बिल्कुल भी ऑयल नहीं लगाया है। तवा पे ऑयल लगाने से ही डोसा क्रिस्पी नहीं होता या फैलता नहीं है। तो आपको अगर एकदम क्रिस्पी डोसा चाहिए ना तो बिना तेल का पहले डोसा बैटर फैलाइए, तब उसके ऊपर आप ऑयल लगाइए। और अब ये ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है तो मैंने इसमें डाला है जो मैंने आलू का मसाला बनाया था वो, और क्योंकि बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इस पर थोड़ा चीज़ भी ग्रेट कर सकते हैं या पनीर भी। मैंने थोड़ा सा इसमें पनीर ऐड किया है। तो अभी ये मुझे एक तरफ से परफेक्टली ब्राउन दिख रहा है, अभी ये दोनों साइड से ब्राउन हो गया। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ इसका कलर। ये देखिए, बिल्कुल पेपर की तरह पतला सुंदर सा ये डोसा बनके तैयार हुआ और इतना क्रिस्पी कि मैं क्या बताऊँ। तवे की बात नहीं है, अगर आपके पास नॉन स्टिक तवा है तो आप उससे भी इतना ही परफेक्ट बना सकते हो। बस आप उसके ऊपर ऑयल मत लगाइएगा। डोसा डायरेक्टली डालिए, पानी का छींटा मारिए, नमक वाला बैटर डालिए और उसके बाद आप उसके ऊपर तेल मिलाइए। ये मैं दूसरा भी एक आपको बना के दिखा दे रही हूँ। देख रहे हैं कितना इजीली फैल रहा है। तेल रहता है ना तो अच्छे से नहीं फैलता है। यही सब सीक्रेट होते हैं। आप रेस्टोरेंट में भी देखोगे ना तो उन लोग तेल बाद में ऐड करते हैं, पानी का छींटा मारते हैं, तेल हटाते हैं, तब वो फिर से बैटर डालते हैं। तो ये भी मैंने उसी तरह से बिल्कुल बना के तैयार कर लिया है। और कंप्लीट ऐसा ब्राउन दिखे ना आप तभी उसको तवे से हटाइए। ये नहीं कि हल्का ब्राउन हुआ हटा दिया, तभी क्रिस्पी नहीं होता है डोसा। तो ये भी बिल्कुल उसी तरह से तैयार हो चुका है। कितना सुंदर लग रहा है ये, आप खुद देख लो। और अब आती है इसे टेस्ट करने की बारी। तो मैं तो इसे जा रही हूँ टेस्ट करने। अगर आपको भी ये इतना टेस्टी डोसा टेस्ट करना है तो बिल्कुल इसी तरह से आप भी बनाकर तैयार करके एंजॉय कर सकते हैं। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट में, और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, please take care.